अब तक जो मेरा ये ख्याल था कि केशव सर्वत्र बलवान, सूरवीर, सुपात्र और दूसरों को मान देने वाले हैं, वो सब निष्फल हो गया है। हे नारद जी, जाइए और मेरे शब्दों में श्री Krishna से कह दीजिए, मैं शत्रुओं के आह्वान करने या ललकारने पर युद्ध से पीछे नहीं हट सकता। पत्नी के वश में रहने वाले हे श्री Krishna, यदि तुम मुझ पर गदा का प्रहार करना चाहते हो तो आ जाओ। तुम जो चाहते हो तुम्हारे उस प्रहार को सहन किया जाएगा। जैसी तुम्हारी इच्छा है उसके अनुसार पहले तुम्हें प्रहार करो। हे जनार्दन, तुम गरुड़ पर चढ़कर सुदृढ़ होकर मेरे ऊपर सुदर्शन चक्र, शांग्र धनुष, कौमोद की गदा और नंदक नामक खंग के द्वारा प्रहार करो। हे केशव, यदि भ्रात स्नेह मुझे व्याकुल नहीं कर देगा तो तुम्हारे प्रहार करने पर मैं भी यथाशक्ति तुम पर प्रहार करूंगा। अहो, ऐसी परिस्थिति को धिक्कार है। हे मुनिश्रेष्ठ, जब तक मैं संग्राम भूमि में उपस्थित होकर चक्रपाणि श्री Krishna के द्वारा परिजाति नहीं हो जाऊंगा तब तक उन्हें पराजित नहीं होने दूंगा। अहो हे तपोधन, जब श्री Krishna छोटे होकर मुझ बड़े भाई को युद्ध के लिए ललकार रहे हैं, तब पत्नी के गुलाम बने हुए उन केशव के इस बर्ताव को मैं किस लिए सहन करूं? हे भगवान, आज आप ही श्री Krishna के द्वारा सुरक्षित द्वारकापुरी को चले जाइए और विवाद के लिए तैयार खड़े हुए उस अज्ञान अच्युत से इस प्रकार मेरा उत्तर सुना दीजिए। जब तक तुम पराजित नहीं कर दोगे तब तक परिजात वृक्ष की तो बात ही क्या है, उसकी आधिपत्य भी Indra तुम्हें नहीं देगा। हे तपोधन, मेरी इस बात को याद रखते हुए आपको मधुसूदन श्री Krishna से इन्हीं शब्दों में ये बात कहनी चाहिए। हे भगवान, आपको मेरा प्रिय करने के लिए अच्युत से पुनः निशांक होकर ये बात कह देनी चाहिए।
कि माया छल कपट के द्वारा परिजात वृक्ष का अपहरण करना तुम्हारे लिए उचित नहीं है। विशुद्ध युद्ध ही होना चाहिए। कुटिलता पूर्वक बर्ताव को धिक्कार है। इस प्रकार श्री महाभारत के खिल भाग हरिवंश के अंतर्गत विष्णु पर्व में परिजात हरण के प्रसंग में Indra का वाक् विषयक सत्तरवां अध्याय पूरा हुआ। इकहत्तरवां अध्याय नारद जी के द्वारा श्री Krishna की महत्ता का प्रतिपादन सुनकर भी Indra का उन्हें परिजात देने को उघत न होना। वैश्यापन जी कहते हैं, हे जन्मेजय, देवराज Indra का ये वचन सुनकर वक्ताओं में श्रेष्ठ नारद जी ने एकांत में उनसे इस प्रकार कहा, हे देवोशर, अवश्य ही राजाओं में ये बात कहनी चाहिए। जो उन्हें प्रिय लगे उसमें संशय नहीं है, तथापि जिसका अवसर प्राप्त हुआ हो ऐसा हितकारक वचन तो अप्रिय होने पर भी उनसे कह देना उचित है। जो उत्तम लोक गति के तत्व का ज्ञाता है और नीति के विज्ञान में कुशल है, ऐसा पुरुष बिना कहे सुने कहीं अगुआ ना बने। ये बुद्धिमान पुरुषों का कथन है। कर्तव्य कर्तव्य की समस्या खड़ी होने पर प्रायः तुम मुझसे पूछते और सलाह लेते हो, इसलिए इस समय भी मैं तुमसे कुछ कहूँगा। यदि अच्छा लगे तो इसे काम में लाना। जो राजा की पराजय नहीं चाहता और किस बात में उसका हित है ये अच्छी तरह जानता है, ऐसे सुहृद को बिना कहे ही न्याय संगत और समयोचित हितकर वचन अवश्य कहना चाहिए। सत्पुरुषों को उचित है कि वह सर्वथा हित की बात बताएं, भले ही वो सुनने में अप्रिय हो। यही स्नेह से उऋण होने का उपाय है, जिसका श्रेष्ठ पुरुषों ने ही प्राचीन काल से आदर किया है। वो सत्यवादी धर्म मर्यादा को भंग करने वाले, किसी का उपदेश सुनने की इच्छा न रखने वाले और सबके अप्रिय द्वेष पात्र हैं। ऐसे लोगों से ना तो प्रिय बात कहनी चाहिए और ना हित की ही। ऐसा सुनकर सत्पुरुषों ने इन सब की निंदा की है। श्रोताओं में श्रेष्ठ सर्वज्ञ हे देव, मुझे तुमको सर्वथा हित की बात बतानी है। सुनो और सुनकर मेरे कल्याणकारी वचन का पालन करो। बलासुर का विनाश करने वाले हे देव, भाइयों अथवा सुहृदों में यदि परस्पर भेद बैर भाव हो जाए तो वो शत्रुओं को आनंद देने वाला होता है, इसमें संशय नहीं है। बुद्धिमानों में श्रेष्ठ हे सुरेश्वर, आपने कल्याण से संबंध रखने वाले कार्य को जानना चाहिए तथा जो इसके विपरीत हो उसको भी सदा समझ लेना चाहिए। समझ लेने के बाद जो कार्य आरंभ करने पर पीछे संताप देने वाला हो, ऐसे कार्य को विद्वान पुरुष कदाप आरंभ न करें। यही बुद्धिमानों की नीति है। हे देव, मैं इस कार्य का परिणाम अच्छी तरह नहीं देखता हूँ। इसमें जो कारण है उसे ध्यान देकर सुनो। जो अकेले ही कार्यभूत जगत और उसके कारणभूत प्रधान के भी अधिष्ठाता हैं, वे श्री हरि ही श्री Krishna हैं, जिन्हें समस्त विद्वान प्रकृति से परे विराजमान क्षेत्रज्ञ के रूप में जानते हैं। उस अव्यक्त प्रकृति के जो व्यक्त भाग ब्रह्मा हैं, वही समस्त संसार की उत्पत्ति के कारण हैं। उनके तथा संपूर्ण चेतन के जीव मात्र के आत्मा वे परम देव श्री विष्णु ही हैं। यशस्विनी उमा देवी प्रकृति का मुख्य भाग हैं। अतः सर्वमय व्यक्त विश्व स्त्री संज्ञक संपूर्ण भोग वस्त्र रूप हैं, जो चेतन मात्र को तृप्त करने वाला है। रुक्मणी आदि स्त्रियां भी प्रकृति का मुख्य गुण अर्थात व्यक्त रूप हैं। अविनाशी प्राकृत उमा देवी हैं, जो गुण रूपा हैं और उनसे युक्त गुणी पुरुष भगवान महेश्वर हैं। हे देवश्रेष्ठ, इन गुणवान मायावी रुद्र और विष्णु में कोई अनंतर नहीं है। त्रिगुणात्मक जगत के जो प्रथम अविनाशी शासक निर्गुण परमात्मा हैं, वही महातेजस्वी नारायण हैं। वे सबके सृष्टा और समस्त जगत के उत्पादक हैं। हे देवेश्वर, इन परमात्मा परम देव नारायण के द्वारा ही भोक्ता महेश्वर देव कर्ता अधोक्षज विष्णु ब्रह्मा अन्य देव समुदाय तथा प्रजा प्रतिगण इन सब की पीछे सृष्टि हुई है। इस प्रकार पुराण पुरुष भगवान विष्णु देवताओं में अंचित अप्रेम और गुणातीत कहे जाते हैं। पूर्व काल में देव माता आदित्य ने तपस्या द्वारा परमात्मा विष्णु की आराधना की। उसमें संतुष्ट हो भगवान विष्णु ने भी आदित्य को इच्छा अनुसार वर मांगने के लिए आज्ञा दी।
हे सुरश्रेष्ठ, उस समय आदित्य ने अधोक्षय भगवान नारायण को पहचान कर उन्हें प्रणाम किया और इस प्रकार कहा, हे प्रभु, मैं आपके समान पुत्र चाहती हूँ। तब उन्होंने कहा, हे देवी, समस्त भुवनों में मेरे समान दूसरा कोई पुरुष नहीं है, अतः मैं ही अपने अंश से तुम्हारा पुत्र होऊंगा। हे सुरेश्वर, वह सबकी सृष्टि करने वाले महातेजस्वी भगवान नारायण तुम्हारे भाई के रूप में अवतीर्ण हुए, जिन्हें उपेंद्र कहते हैं। हे देव, भूत और भविष्य की उत्पत्ति एवं संहार के अधिष्ठान भूत श्री हरि स्वेच्छा से ही कश्यप जी के पुत्र रूप में प्रकट हुए थे तथा अपनी इच्छा के अनुसार ही वह विभिन्न रूपों में अवतीर्ण होते रहते हैं। जगत के संरक्षक, सृष्टा और संहारक भगवान केशव जगत के हित की कामना से ही मथुरा में अवतीर्ण हुए हैं। दूसरों को मान देने वाले हे देवेंद्र, जैसे मांस पिंड स्नेह से व्याप्त होता है, उसी प्रकार ये सारा जगत प्रभावशाली भगवान विष्णु से ही व्याप्त है। वह भगवान ब्राह्मणों के हितैषी हैं, सबके आत्मा हैं और जगत में जैसा शरीर धारण करते हैं उसके अनुसार ही विभिन्न भावों द्वारा विकार को प्राप्त होते हैं।